एक शहर में दो लड़के रहा करते थे, Shiva और आदित्य। Shiva और आदित्य वे दोनों काफ़ी अच्छे दोस्त थे। एक दिन Shiva और आदित्य को एक लड़की दिखती है जिसका नाम रेवा होता है और रेवा के पास पैसे होते हैं। वो देखकर आदित्य Shiva से कहता है, अरे भाई Shiva सुन, तू इतना अच्छा दिखता है तो तू इस लड़की को अपनी प्यार के जाल में फंसा ले और तू इससे इसके सारे पैसे लूट ले, जिसके बाद हम दोनों इन पैसों का बहुत ज़्यादा मज़ा करेंगे। इतना कहता है। तो Shiva कहता है, अरे हाँ तू सही कह रहा है, मैं इस लड़की को अपने प्यार के जाल में फंसाऊंगा और उसके बाद मैं इसके पास से इसके सारे पैसे छीन लूंगा। इतना कहता है। इसके बाद Shiva उस लड़की के पास जाता है और वो बड़े ही मासूम तरीके से उससे कहता है, सुनिए मैं आपसे प्यार करता हूँ, आप मुझे बहुत ही पसंद हो। इतना कहकर वो उससे झूठ बोलता है और बेचारी रेवा को अपने प्यार के जाल में फंसा लेता है और उसके पास से उसके सारे पैसे लूट लेता है। इसके बाद एक दिन आदित्य और Shiva वे दोनों रेवा से कहते हैं, हमने तुम्हें धोखा दिया है, Shiva तुमसे कोई प्यार नहीं करता, ये तो बस तुम्हारे साथ नाटक कर रहा था तुम्हारे पैसे लूटने के लिए। इतना कहता है। तो रेवा कहती है, तुमने मुझे धोखा दिया है, मेरे पैसे वापस करो। इतना कहती है। तो Shiva और आदित्य वे दोनों बेचारी रेवा को जान से मार देते हैं और वे लोग वहाँ से भाग जाते हैं। इसके बाद कुछ दिन ऐसे ही बीत जाते हैं और रेवा एक चुड़ैल बन जाती है और उसे अपना बदला लेना होता है और वो कहती है, उसने मुझे धोखा दिया है, मैं उसे छोड़ूंगी नहीं। इतना कहकर वो उन दोनों के पास जाती है और उन दोनों से कहती है, तुम दोनों को मैं छोड़ूंगी नहीं, तुम दोनों को मैं जान से मार दूंगी। इतना कहती है। ये बात सुनकर वे दोनों डर जाते हैं और वे लोग रेवा से डर कर भागना शुरू कर देते हैं।